नमस्कार, कैपिटल टीवी की स्पेशल स्टोरी देख रहे हैं आप और मैं हूं आपके साथ राजप्रीत कौर। आज के स्पेशल स्टोरी में आपको बताएंगे कि कैसे Agra में घटी बदायूं जैसी घटना, साथ ही बताएंगे बदायूं हत्याकांड के बड़े खुलासे के बारे में। तो बिना देरी किए चलिए शुरुआत करते हैं। Agra में बदायूं जैसी घटना, मांगी 6 लाख की फिरौती, पुलिस के एक्शन से कांपे अपराधी। दरअसल UP के Agra में अपहरण कर 5 साल की बच्ची की हत्या कर दी गई। बच्ची की हत्या कर शव को जंगल में फेंक दिया गया। बच्ची का अपहरण फिरौती वसूलने के लिए किया गया था। अपहरणकर्ताओं ने कर्ज अदा करने के लिए मासूम का अपहरण किया था। आरोपियों ने अपहरण कर परिजनों से 6 लाख रुपए की फिरौती मांगी थी, जिसके बाद परिजनों ने घटना की जानकारी पुलिस को दी। पुलिस ने तत्काल मुकदमा दर्ज कर छानबीन शुरू की और सर्विलांस और एसओजी टीम की मदद से 2 आरोपियों को हिरासत में लिया। फिर पूछताछ के बाद पुलिस ने बच्ची के शव को जंगल से बरामद किया। बता दें कि 18 मार्च को थाना बाह के गांव फरेरा के हरेंद्र सिंह की मासूम बच्ची पल्लवी घर के बाहर खेल रही थी। अचानक कुछ देर बाद परिजनों को पल्लवी की आवाज नहीं सुनाई दी। देखने पर वो वहां से गायब थी, जिसके बाद परिजनों ने आसपास बच्ची की तलाश की, लेकिन वो नहीं मिली। बच्ची के पिता हरेंद्र ने थाना बाह में बच्ची की गुमशुदगी दर्ज करवाई। हरेंद्र ने पुलिस को बताया कि पल्लवी के दादा हुकुम सिंह के पास किसी का फिरौती के लिए फोन आया था। फिरौती और बच्ची के अपहरण की बात सुनकर परिजनों के होश उड़ गए। पिता ने किसी तरह हिम्मत रखते हुए पुलिस को इसकी जानकारी दी। इसके बाद पुलिस ने अपनी छानबीन शुरू कर दी। पुलिस ने फोन कॉल के आधार पर आरोपियों को ट्रेस कर लिया और 2 लोगों को गिरफ्तार किया है। गिरफ्तार हुए आरोपियों के नाम अमित कुशवाहा और निखिल है। दोनों ही आरोपी गांव फरेरा के ही निवासी हैं। पूछताछ में आरोपियों ने बताया कि उनके ऊपर कर्ज था, उसे चुकाने के लिए इस घटना को अंजाम दिया था। आरोपियों की निशानदेही पर पुलिस ने बच्ची के घर से 2 किलोमीटर दूर रेलवे ट्रैक के पास खेत से उसका शव बरामद किया है। बच्ची के शव को देखकर परिजनों में चीख पुकार मच गई। पूरे गांव में घटना की सूचना मिलते ही सन्नाटा पसर गया। पुलिस ने गिरफ्तार दोनों अभियुक्तों पर भारतीय दंड संहिता की धाराओं 363, 364A, 302, 201 और 34 के तहत मुकदमा दर्ज किया है। पुलिस उपायुक्त अतुल शर्मा ने बताया कि कर्ज चुकाने के लिए आरोपियों ने घटना को अंजाम दिया था। 2 लोगों को गिरफ्तार किया गया है। आरोपियों ने हत्या करने की बात कबूली है। शव को पोस्टमार्टम के लिए भेज दिया गया है। मामले में पूछताछ जारी है। जो भी आगे निकलकर सामने आएगा उन साक्ष्यों पर कार्रवाई की जाएगी। आपको बता दें कि ये ऐसा कोई पहला मामला नहीं है, बल्कि ऐसे मामले पहले भी सामने आ चुके हैं। चलिए उसके बारे में भी आपको विस्तार से हमारी स्पेशल स्टोरी में बताते हैं।
दरअसल उत्तर प्रदेश के गौतम बुद्ध नगर में दिन दहाड़े किडनैपिंग का मामला सामने आया। आरोप है कि चार बदमाशों ने मिलकर शख्स और उसके दो बच्चों को स्कूल से घर जाते वक्त किडनैप किया। आरोपियों ने कथित तौर पर पीड़ित के साथ मारपीट की, उसे ड्राइवर सीट से हटाया और गाड़ी अपने कंट्रोल में ले ली। हालांकि कुछ दूरी पर जाकर गाड़ी ट्रैफिक में फंस गई। तभी पीड़ित ने मौके का फायदा उठाया और खुद को बचाया। शुरुआती जांच में पता चला कि मामला आपसी रंजिश का है। आपको बता दें कि पीड़ित आरोपियों में शामिल दो लोगों को जानता था, बच्चों को पिक करने गया था। दरअसल रिपोर्ट के मुताबिक पीड़ित शख्स का नाम सुभाष कश्यप है। वो सूरजपुर में रहता है। 10 अगस्त को दोपहर करीब 2 बजे सुभाष अपने 11 और 7 साल के बच्चों को गाड़ी से पिक करने गए थे। आरोप है कि घर लौटते वक्त एक ब्रेज गाड़ी ने उनका रास्ता ब्लॉक कर दिया। शिकायत के मुताबिक उसमें 4 लोग सवार थे, जिनमें से 3 निकलकर जबरन सुभाष की गाड़ी में घुस गए और एक ब्रेज गाड़ी लेकर निकल गया। सुभाष ने शिकायत में बताया कि उसमें से 2 लोग आकाश और रोहित सिंह को वो जानते थे। उन्होंने कथित तौर पर सुभाष के साथ मारपीट की और गाड़ी अपने कंट्रोल में ले ली। आरोप है कि उन्होंने सुभाष को धमकी दी कि वो बच्चों को भी पीटेगा। ट्रैफिक में फंसी गाड़ी। शिकायत के मुताबिक सुभाष की गाड़ी लेकर आरोपी आगे बढ़े तो ट्रैफिक जाम मिल गया। मौके का फायदा उठाते हुए सुभाष ने आसपास के लोगों का ध्यान खींचा। तभी पकड़े जाने के डर से आरोपी गाड़ी से निकलकर भाग गए। किडनैपिंग की वारदात में सुभाष को मामूली चोट आई है। वहीं घटना का एक सीसीटीवी फुटेज भी सामने आया है। जांच में पता चला कि सुभाष के कुछ रिश्तेदारों का घटना में शामिल एक आरोपी के जानने वालों के साथ झगड़ा हुआ था। ये बात 2 महीने पहले 14 जून की है। तब घटना को लेकर केस भी दर्ज करवाया गया था। सीसीटीवी के आधार पर पुलिस ने आगे की जांच शुरू कर दी है। सूरजपुर थाने में चारों आरोपियों के खिलाफ केस दर्ज कर लिया गया है। वहीं बदायूं हत्याकांड, जिसमें दो मासूम बच्चों की पड़ोसी द्वारा बेरहमी से हत्या कर दी गई थी, आपको बता दें कि अब उसमें नया खुलासा हुआ है। रिपोर्ट के मुताबिक बदायूं के वरिष्ठ पुलिस अधीक्षक आलोक प्रियदर्शी ने बताया कि मंगलवार को बाबा कॉलोनी में हुई हत्याओं के बाद से फरार चल रहे जावेद ने पड़ोसी जिले बरेली के बरादरी थाना की पुलिस चौकी में आत्मसमर्पण कर दिया। एसएसपी के मुताबिक पूछताछ के दौरान जावेद ने बताया कि घटना वाले दिन वो अपने भाई साजिद के साथ था। बता दें कि मुख्य आरोपी साजिद पुलिस मुठभेड़ में मारा जा चुका है। हत्या के बाद भाग गया था जावेद। एसएसपी ने कहा कि हत्या करने के बाद दोनों एक साथ भाग गए थे। जावेद पहले अपने ससुराल गया और वहां से दिल्ली चला गया। वहां उसके परिचितों ने उसे बताया कि पुलिस उसकी तलाश कर रही है, इसलिए उसे आत्मसमर्पण कर देना चाहिए। अधिकारी ने कहा, बदायूं जाने के बजाय वो बरेली गया और आत्मसमर्पण कर दिया।
दरगाह और मौलवी के यहाँ बीतता था साजिद का समय। जावेद ने पुलिस को ये भी बताया कि साजिद ने एक चाकू खरीदा था जिससे उसने डबल मर्डर को अंजाम दिया। जावेद ने पुलिस को बताया कि साजिद काफी गुस्सैल था, जिसके लिए परिवार के सदस्यों ने उसका इलाज भी करवाया था। रिपोर्ट के मुताबिक पुलिस पूछताछ में जावेद ने बताया कि घटना वाले दिन साजिद सुबह से काफी परेशान था, इसलिए उसने बड़े भाई को दुकान बंद कर घर जाने को कहा था, लेकिन साजिद नहीं माना। जावेद के मुताबिक साजिद का काफी समय दरगाह और मौलवी के यहाँ बीतता था। पुलिस ने कहा कि ऐसे एक मौलवी की भी पहचान की गई है, जिससे पूछताछ की जा रही है। जावेद ने खुद को बताया निर्दोष। इससे पहले जावेद का एक वीडियो भी सोशल मीडिया पर सामने आया है, जिसमें वो लोगों के एक समूह से उसे पुलिस के पास ले जाने की गुहार लगाते हुए दिख रहा है। वीडियो में जावेद कहता है कि वो घटना के बाद दिल्ली भाग गया और पुलिस के सामने आत्मसमर्पण करने के लिए बरेली लौट आया है। ये वीडियो पुलिस चौकी के पास एक ऑटो रिक्शा स्टैंड का बताया जा रहा है। वो कह रहा है कि मेरा इस घटना से कोई लेना देना नहीं है, साजिद मेरा बड़ा भाई था। जावेद वीडियो में कह रहा है कि साजिद ने ऐसा किया, लेकिन मेरा इस घटना से कोई लेना देना नहीं है। वहीं पुलिस ने साजिद और जावेद दोनों के खिलाफ आईपीसी की धारा 302 यानी कि हत्या के तहत मामला दर्ज किया है। बदायूं जिला प्रशासन ने साजिद के पुलिस एनकाउंटर की मजिस्ट्रेट जांच के लिए आदेश दिए हैं। बदायूं के जिला मजिस्ट्रेट मनोज कुमार ने कहा, मुठभेड़ पर रिपोर्ट 15 दिनों में सौंपी जानी है। इस बीच मृतक बच्चों के पिता विनोद कुमार ने जावेद की गिरफ्तारी पर पुलिस की सराहना की और उसे कड़ी सजा देने की मांग की। विनोद कुमार ने कहा कि उससे पूछा जाना चाहिए कि उसके साथ कौन शामिल थे, क्योंकि ये घटना किसी एक व्यक्ति की नहीं है, उसे भी मौत की सजा मिलनी चाहिए। मृतक बच्चों के पिता ने की सुरक्षा की मांग। उन्होंने कहा, वो अपराध में समान रूप से शामिल है, वो किसी की भी गर्दन काट सकते हैं, इसके खिलाफ सख्त कार्रवाई की जानी चाहिए, उसका एनकाउंटर किया जाना चाहिए या उसे मौत की सजा दी जानी चाहिए। पिता ने अपने परिवार के लिए पुलिस सुरक्षा की मांग की है। आए दिन ऐसे मामले सामने आते रहते हैं, पर योगी पुलिस भी ऐसे मामलों पर तगड़ा एक्शन लेती है ताकि प्रदेश से जुर्म का नामो निशान मिटाया जा सके। इस स्पेशल स्टोरी में आज के लिए बस इतना ही। बाकी तमाम खबरों के लिए देखते रहिए Capital TV uttar pradesh. नमस्कार।
मैं राजनीति करता नहीं, पर राजनीति को बहुत गहरे तक समझता हूँ। मैं लोगों के बीच रहता हूँ, लोगों के मन को अच्छे से जानता हूँ।
पब्लिक और पॉलिटिक्स की हर नब्ज को खूब पहचानता हूं। संघर्ष की सियासत से सत्ता के सिंहासन तक मैं हर खबर से खरा सच निकालता हूं। ना कोई दौड़, ना कोई रेस। Capital TV uttar pradesh.
अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और हाँ, बेल आइकन दबाना ना भूलें ताकि आप तक हमारे वीडियो की नोटिफिकेशन पहुंचती रहे। आप अपना सुझाव हमें कमेंट बॉक्स में दे सकते हैं। हमारे साथ जुड़ने के लिए शुक्रिया।